हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप में से कई सारे फ्रेंड्स ने हमसे पूछा था, कई बार हमारे चैनल पर से कमेंट आए थे कि सर पीएचडी के इंटरव्यू में क्या पूछते हैं। तो जैसा कि हम पीएचडी के लिए कई सारे वीडियोज़ बनाते रहते हैं, तो मैंने सोचा मुझे बताना चाहिए कि पीएचडी के इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है। विशेषकर जो लोग पहली बार पीएचडी का इंटरव्यू देने जा रहे हैं उनको इस बारे में काफ़ी जिज्ञासा होती है कि क्या पूछा जाएगा, वे इंटरव्यू कैसे फेस करेंगे। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें, बहुत सारी ऐसी दिक्कतें आती हैं कि क्या तैयारी करके जाएं, क्या पढ़ाई करें, क्या लेके जाएं। तो आज हम इस वीडियो में आप सभी के लिए डिस्कस करेंगे कि पीएचडी का इंटरव्यू कैसे देना है, यहाँ पे क्या पूछते हैं, क्या-क्या डिटेल्स आपसे पूछते हैं, क्या तैयारी आपकी होनी चाहिए और आपको किस प्रकार से जाना है। तो सबसे पहला स्टेप आता है कि आपको जाना कैसे है और क्या-क्या अपने साथ ले जाना है। तो देखिए, मैक्सिमम पीएचडी के इंटरव्यू में जाने के लिए इंटरव्यू में ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, तो आपको सारे डॉक्यूमेंट अपने तैयार करके ले जाने हैं। ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ में आपसे मांगा जाता है रिसर्च प्रपोजल। तो रिसर्च प्रपोजल या सिनाप्सिस जो भी आपके पास हो आप उसे तैयार कर लीजिए और उसे अपने साथ लेके जाइए। कम से कम दो कॉपीज़ में उसे लेके जाइए ताकि एक कॉपी आप वहाँ पे जमा कर सकें और एक कॉपी आप अपने पास रख सकें रेफरेंस के तौर पर। कभी-कभी ऐसा होता है कि प्रपोजल को आपके पास हाथ में दे देते हैं और कहते हैं कि आप फिर इससे हमें एक्सप्लेन करिए, इसे डिटेल में बताइए। तो इसके लिए आपके पास दो कॉपी होनी चाहिए और सभी डॉक्यूमेंट्स की आपके पास एक एक कॉपी अपनी होनी चाहिए। और हर एक कॉपी को आपको अगर डॉक्यूमेंट वहाँ पे जमा करने के लिए बोलते हैं तो हर एक डॉक्यूमेंट की कॉपी को आपको सेल्फ अटेस्टेड करना होता है, यानी कि उस पर अपना नाम लिख के लिखना होता है, सेल्फ अटेस्टेड, डेट डालनी होती है और लोकेशन लिखनी होती है कि आप इसको कहाँ या कहाँ के लिए अटेस्ट कर रहे हैं। तो दो ज़रूरी चीज़ें हो गई, सिनाप्सिस या प्रपोजल और इसके अलावा आपके डॉक्यूमेंट, और सभी डॉक्यूमेंट की आपके पास कम से कम एक एक दो दो फ़ोटो कॉपीज होनी चाहिए। तो इतना लेके आप जब पीएचडी के लिए इंटरव्यू में पहुंचेंगे तो फिर आपको कुछ देर बाद वहाँ पे बुलाया जाएगा। जैसे ही आपका नंबर आ जाएगा तो आप वहाँ पे रूम में जाएंगे और फिर यहाँ से सवाल आता है कि वहाँ पे आपसे क्या पूछते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ जो आपसे पूछते हैं या पूछना चाहिए उनको, या आपको इसकी तैयारी रखनी चाहिए कि आपने पीजी कहाँ से किया हुआ है। तो जैसे ही आप बताएंगे कि आपने यहाँ से पीजी किया हुआ है तो वो पूछेंगे कि पीजी में आपके सब्जेक्ट क्या थे। मैक्सिमम ऐसे ही पूछते हैं, पीजी में आपके फर्स्ट ईयर में क्या पेपर थे, सेकेंड ईयर में आपके पेपर क्या-क्या थे और उसके लिए आपने कौन सी बुक पढ़ी थी, उस बुक का लेखक कौन था। तो सबसे पहले आपको पूरी तरह से याद होना चाहिए कि आपने यूजी और पीजी में जो पढ़ाई की है अपने सब्जेक्ट की, जिस सब्जेक्ट के लिए आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं, तो वहाँ पे किस ईयर में कौन-कौन सी बुक थी और उसके लेखक कौन-कौन थे। मैक्सिमम यहाँ पे पीजी के बारे में पूछा जाता है कि पीजी फर्स्ट ईयर में आपका क्या-क्या पेपर था, कौन-कौन सी बुक थी, उसके कौन-कौन से लेखक थे। पीजी सेकेंड ईयर में आपने कौन-कौन सी बुक पढ़ी थी, आपके क्या-क्या पेपर थे, उनके लेखक कौन-कौन थे। ये आपको बिल्कुल रटा होना चाहिए।
दूसरी चीज़, अपने डॉक्यूमेंट के बारे में डिटेल्स सारी आपको याद होनी चाहिए। जैसे अगर उन्होंने पूछ लिया बाई चांस कि आपके पीजी में कितने परसेंटेज बन रहे हैं, तो ऐसा ना हो कि आप डॉक्यूमेंट की तरफ देखने लग जाएं। ये सब आपको बिल्कुल जुबान पे रटा होना चाहिए। और फर्स्ट ईयर में कितने नंबर मिले थे, फाइनल ईयर में कितने नंबर मिले थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये तो बहुत ही बेसिक डिटेल है जो कि आपसे पूछते हैं। वैसे जो इंटरव्यू का मूल आधार है, इंटरव्यू में जो विशेष तौर पे पूछा जाता है पीएचडी इंटरव्यू में, जिसके चारों तरफ आपका पूरा इंटरव्यू घूमता है, वो है आपका रिसर्च प्रपोजल या सिनॉप्सिस। इंटरव्यू में 80% क्वेश्चन आपके रिसर्च प्रपोजल या सिनॉप्सिस से पूछे जाते हैं। आपने जो भी सिनॉप्सिस बनाई है, प्रपोजल बनाया है, उसके बारे में आपको छोटी से छोटी जानकारी, महीन से महीन जानकारी होनी चाहिए। सारे क्वेश्चन जो भी उठाए जाते हैं मैक्सिमम आपके प्रपोजल से उठाए जाते हैं। तो प्रपोजल के बारे में आप पूरी तरह से तैयारी करके, उसके संबंध में नेट पे सर्च करके, अगर आपने प्रपोजल किसी और का लिया है तो उसके बारे में और अच्छी तरह से तैयारी कर लें, नहीं तो ऐसा ना हो कि आप वहाँ जाके फंस जाएं। प्रपोजल में वो सारी चीज़ें आपसे बहुत ही गहराई से डिस्कस करते हैं। वहाँ पे आपसे रिसर्च मेथोडोलॉजी के बारे में बात करेंगे, आपसे पूछेंगे कि आप ये जो रिसर्च के लिए प्रपोज कर रहे हैं, इस रिसर्च को आप कैसे अंजाम देंगे, आप प्राइमरी डाटा कैसे जुटाएंगे, आप सेकेंडरी डाटा कैसे जुटाएंगे, अगर ये डाटा प्राइमरी है तो सेकेंडरी कौन सा होता है, सेकेंडरी है तो प्राइमरी कौन सा होता है, कौन कौन से डाटा प्राइमरी होते हैं, कौन कौन से सेकेंडरी होते हैं, आपको पूरी तरह से पता होना चाहिए। और विशेषकर रिसर्च प्रपोजल में आपकी कोई गलती नहीं होनी चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि प्रपोजल छोटा सा होता है, 4-5 पेज का प्रपोजल होता है, फिर आपसे थोड़ी बड़ी होती है। प्रपोजल में कोई भी गलती ना हो, क्योंकि इससे बहुत ही बुरा असर पड़ता है। एक और सवाल जो कि पीएचडी इंटरव्यू में आपसे अक्सर कर लिया जाता है कि आपने क्या सोच के यहाँ पे पीएचडी के लिए अप्लाई किया। जैसे मान लीजिए कि आप उत्तर प्रदेश से हैं और आपने मध्य प्रदेश में अप्लाई किया है, तो अक्सर एक सवाल आपसे पूछ लेते हैं कि आपने यूपी में क्यों नहीं अप्लाई किया, आखिर आपको वहाँ क्या प्रॉब्लम थी, आपके लिए नज़दीक था, वहाँ क्या प्रॉब्लम थी, आपने यहाँ क्यों अप्लाई किया। तो इसका जवाब आपको क्या देना चाहिए? मेरे हिसाब से इसका जवाब आपको एक ईमानदार जवाब देना चाहिए कि जिस भी वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हुआ या आप यूपी में अटैम्प्ट नहीं कर पाए, वो चीज़ आपको बतानी चाहिए कि ऐसा ऐसा हुआ था और मुझे ये जगह जहाँ पे मैं आज हूँ ये ज़्यादा बेहतर लगी, इसलिए मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है। एक ईमानदार जवाब दीजिए, जवाब सबको पता है, बस आपसे पूछना है उनको और उनको देखना है कि आप इसका क्या जवाब देते हैं। अगर आपने झूठ बोला, जैसे आप इस तरह की बातें करते हैं कि वहाँ पे तो सब कुछ बेकार है, यहाँ पे बहुत अच्छा है, तो समझ जाते हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं। कभी भी इस बात का विशेष ध्यान रखें कि कभी भी उस संस्था की, उस यूनिवर्सिटी की बुराई ना करें जिससे आपने अपनी डिग्री ली हुई है। अगर आपने ऐसा किया तो इंटरव्यूअर आपको झूठा समझते हैं और आपको अच्छा व्यक्ति नहीं मानते हैं। एक इंटरव्यू के लिए एक कैंडिडेट आपको एक अच्छा कैंडिडेट नहीं मानते। इसलिए कभी भी अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी या संस्था की बुराई ना करें। अगर कोई बुराई है भी तो उसे बैलेंस तरीके से रखें, कहीं ऐसा ना रख दें कि लगे कि बहुत ही बुरी जगह से आप आए हुए हैं।
एक और सवाल किया जाता है कि जैसे अगर आपने कोई ऐसा रिसर्च प्रपोजल बना लिया है जो आपकी फील्ड में नहीं है, जिसके बारे में आपको थोड़ा सा ही नॉलेज है, तो अक्सर वो पूछते हैं कि आप इस फील्ड में रिसर्च कैसे करेंगे, जबकि आपको इस फील्ड का पूरा ज्ञान नहीं है, आपको अच्छे तरीके से जानकारी नहीं है, आपका यह सब्जेक्ट भी नहीं है, तो आप इसमें रिसर्च कैसे करेंगे। जैसे मान लीजिए कि आप ज्योग्राफी से हैं और आपने एक प्रपोजल बनाया कि ग्रामीण जीवन पर नवाचारों का क्या प्रभाव पड़ता है, तो चूँकि नवाचारों की बात कर रहे हैं यानी कि टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, नवीन तकनीकी की बात कर रहे हैं, तो इसके लिए आपका कहीं ना कहीं फिर टेक्निकल बैकग्राउंड थोड़ा सा तो होना चाहिए। तो वे अक्सर आपसे पूछते हैं कि आप नवाचारों के बारे में बात कर रहे हैं, आप नवाचारों को कैसे अंडरस्टैंड करेंगे, जबकि आपका बैकग्राउंड तो आर्ट है, आपने ज्योग्राफी पढ़ी हुई है। तो इसके लिए आप उन्हें जवाब दे सकते हैं कि सर मेरा इसमें इंटरेस्ट है, मेरी इसमें रुचि है। ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ जिसमें मैं रुचि रखता हूँ उसकी मेरे पास डिग्री हो, क्योंकि समय और संसाधन मेरे पास सीमित थे, लेकिन मेरी इतनी रुचि है कि मैं इस नवाचार को अपने सब्जेक्ट के साथ रिलेट करके आपको दे सकता हूँ, इसमें रिसर्च कर सकता हूँ। ईमानदार जवाब दीजिए और एक रणनीतिक जवाब दीजिए। ऐसा ना हो कि आप कह दें कि नहीं बस मैं कर लूँगा, ऐसे नहीं होता है। उनको ठीक तरह से समझाना होता है कि आप कैसे कर लेंगे। अगर आपकी रुचि है, आपको नॉलेज है तो ही आप कर सकेंगे, अन्यथा आपने कोई कठिन टॉपिक लिया तो बाद में आपको टॉपिक चेंज करना पड़ जाएगा। एक और सवाल जो इंटरव्यू में आता है कि आखिर हम आपको सेलेक्ट क्यों करें। यहाँ पे ढेर सारे कैंडिडेट आए हुए हैं, हमारे पास सीट बीस है, आप पचास लोग हैं, आखिर हम आपको क्यों सेलेक्ट करें। तो यहाँ पे आपको ये नहीं कहना है कि यहाँ पे जितने लोग आए हुए हैं मैं सबसे अच्छा हूँ उसमें या सबसे बेहतर हूँ, क्योंकि ऐसा आप नहीं कह सकते, क्योंकि जो लोग वहाँ पे आए हुए हैं उन्हें तो आप जानते भी नहीं, ना वो आपको जानते हैं, तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि आप उनसे बेहतर हैं। किसी से भी कंपेयर ना करें। अगर ऐसा सवाल उठता है कि हम आपको क्यों सेलेक्ट करें, तो आप अपनी अच्छाइयों को रखिए रणनीतिक तरीके से। जैसे इस तरह से आप कह सकते हैं कि सर मैं अपने सब्जेक्ट में अच्छा हूँ, मुझे अच्छा नॉलेज है और मैं पीएचडी में विशेष तौर पे मैं इंटरेस्ट रखता हूँ शोध में, और मैंने इसके बारे में ठीक तरीके से ज्ञान प्राप्त किया है, मैं वेल प्रिपेयर्ड होकर आया हूँ और मैं इस चीज़ की मानसिकता रखता हूँ कि मैं इस अपनी पीएचडी को, अपने शोध को पूरा करूँगा। और जहाँ तक बात है सिलेक्शन की, तो सिलेक्शन में मेरी योग्यता है या अयोग्यता है, मैं इस योग्य हूँ कि नहीं हूँ, यह आप पे डिपेंड करता है सर, क्योंकि आप हमसे ज़्यादा बुद्धिमान, हमसे ज़्यादा अनुभवी हैं और आप हमारे चयनकर्ता हैं, तो यह आप पे निर्भर करता है। अगर आपने मुझे मौका दिया तो मैं आपको बेहतर करके दिखाऊंगा, अगर मैं सेलेक्ट नहीं भी होता हूँ तो मैं पुनः प्रयास करूँगा। तो इस तरह के उत्तर से इंटरव्यूअर प्रसन्न होता है कि ठीक है, बच्चा हमें महत्व दे रहा है। जैसे होता है होता है ना कि आपको थोड़ा सा वहाँ पे उनकी ईगो को संतुष्ट करना होता है कि सर आप हमसे बड़े हैं, आप हमसे ज़्यादा अनुभवी हैं, आप हमारे चयन करने वाले हैं, तो आप बताएंगे कि मैं योग्य हूँ कि नहीं हूँ। अगर मैं योग्य नहीं हूँ तो मैं फिर अपनी कमियों को दूर करके मैं आपके पास वापस आऊँगा और दोबारा कोशिश करूँगा। तो इस तरह का जवाब एक ईमानदार और रणनीतिक जवाब होता है। कभी भी किसी की बुराई ना करें कि जो लोग भी यहाँ आए मैं सबसे तेज़ हूँ, उसमें ऐसा कुछ ना बोल दें जिससे आपका घमंड या आपका सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स झलक जाए, क्योंकि इस तरह की चीज़ें आपको इंटरव्यू से बाहर कर सकती हैं, आपका सिलेक्शन मुश्किल हो जाएगा। ये तो हो गई वे बातें जो कि एक फेयर सिलेक्शन में चलती हैं। कई बार ऐसा होता है, मैक्सिमम बहुत जगह पे ऐसा होता है कि पीएचडी का इंटरव्यू या कोई भी इंटरव्यू अनफेयर होता है। वहाँ पे गाइड्स का या इंटरव्यूअर का पहले ही कैंडिडेट्स की तरफ झुकाव रहता है, वे अपने ही कैंडिडेट को सिलेक्ट करते हैं, दूसरों को रिजेक्ट कर देते हैं। तो इसके लिए क्या करें? तो देखिए, अगर आपको फेयर का पता है तो थोड़ा अनफेयर का भी पता होना चाहिए। तो प्रैक्टिकल बनिए। और अनफेयर के विषय में मैं आपसे कहूँगा कि अगर आपको लगता है कि इस जगह पे इंटरव्यू अनफेयर होता है तो आप भी थोड़ा सा कोशिश करिए। घूस देने की बात नहीं कर रहा हूँ। आप इंटरव्यू में जाने से पहले आप वहाँ पे डिपार्टमेंट में जाइए, अप्लाई करने के बाद इंटरव्यू की डेट से पहले आप डिपार्टमेंट में जाइए, वहाँ पे प्रोफेसर को अपना प्रपोजल दिखाइए और उनसे कहिए कि सर मैं आपको गाइड के रूप में चाहता हूँ कि आप अगर आप उचित समझें तो आप मुझे अपना गाइडेंस प्रदान करें। तो ऐसा होता है कि अगर प्रोफेसर आपसे बातचीत करता है, आपको समय देता है, आपका प्रपोजल देखता है, तो अगर उसको पसंद आता है वह कुछ चीज़ें आपको देता है, सुझाव देता है। और फिर ऐसा होता है कई बार आपको वहीं पे वो सेलेक्ट कर लेता है कि इस बच्चे को हमें लेना है। तो इससे भी आपका काम बन सकता है कि आपको वहीं पे सेलेक्ट कर लेंगे, अपने दिमाग में रख लेंगे कि इनको लेना है, तो फिर वो बाद में आपको इंटरव्यू में उठा लेंगे। लेकिन अगर आपको नहीं भी वो सेलेक्ट करते हैं तो आपके लिए अगर उन्होंने थोड़ा सा टाइम पहले से निकाला है, आप पहले उनसे मिल चुके हैं, तो तो अच्छी चीज़ ये होगी कि आपका उनसे परिचय हो जाएगा। और ऐसा होता है कि वे कुछ सजेशन देते हैं, जैसे अगर आपने अपने प्रपोजल में गलतियां की हैं, आपकी तैयारी जो है प्रिपेयर्ड नहीं है, आप वेल प्रिपेयर्ड नहीं है इंटरव्यू के लिए, तो प्रोफेसर जो अच्छे होते हैं, विशेषकर उनसे आपको बात करनी होगी, वे आपको एक सलाह देते हैं, गाइडेंस देते हैं कि बेटा आप ऐसा ऐसा करके आप पीएचडी के लिए, इंटरव्यू के लिए आप तैयार होके आओ, ये ये फील्ड आपका, ये टॉपिक जो है कमज़ोर है, आप इसे ऐसे तैयार करके लाओ, अपने प्रपोजल को आप ऐसे तैयार करके लाओ, इसमें ये गलतियाँ हैं। कम से कम आपको करना यह है कि प्रोफेसर आपका प्रपोजल तो देख लें और इसके बाद आपको कुछ सलाह दे दें या फिर आपको सेलेक्ट कर लें, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है। विशेषकर उनसे पहले मिल जाने पे आपको फ़ायदा ही होगा। और पीएचडी में ऐसा ही होता है, तो यहाँ पे बहुत ईमानदार बनने की कोशिश मत करिए, जैसा होता है सिस्टम के साथ आप चल सकते हैं अगर आपको एडमिशन लेना है तो। ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ कि किसी का फेयर इंटरव्यू नहीं होता है, फेयर इंटरव्यू भी होता है, फेयर सिलेक्शन भी होता है, लेकिन ये चीज़ें जिसमें जो लिंक वाली चीज़ है, जुगाड़ वाली चीज़ है, बहुत ज़्यादा चलती है।
कई जगह पे तो एक अघोषित नियम सा है कि अगर आप इंटरव्यू से पहले आप गाइड से, प्रोफेसर से आप बातचीत नहीं करते, उनसे नहीं मिलते, तो मैक्सिमम चांस है कि आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो अगर ऐसा कुछ आपको पता है जहाँ पे आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आप वहाँ पर इंटरव्यू की डेट से पहले ही एक चक्कर लगा आइए, सबसे मिल लीजिए, अपनी कमियों के बारे में जान लीजिए। नहीं कुछ होगा तो कम से कम आपको गाइडेंस मिल जाएगा वहाँ से कि आप में क्या क्या कमियाँ हैं, आपके प्रपोजल में क्या प्रॉब्लम है, आपके टॉपिक में क्या प्रॉब्लम है, आप क्या क्या तैयार करके आ जाइए। और कुछ भी नहीं हो पा रहा है तो आप उनसे इतना पूछ सकते हैं कि सर मेरा इंटरव्यू है और मैं इंटरव्यू के लिए मैं सर क्या तैयारी करूं, मैंने कभी इंटरव्यू दिया नहीं है, तो कृपया आप मुझे गाइड करें। तो आमतौर पे जो एक प्रोफेसर होता है, जो एक टीचर होता है, उसे आपको गाइड करने में अच्छा लगता है। वो आपको गाइड कर देंगे कि आप क्या क्या टापिक तैयार करके आओ, यहाँ पे इंटरव्यू का पैटर्न क्या है, कैसे सवाल पूछे जाते हैं, किस तरह की बातें होती हैं, ये सब आप तैयार कर लीजिए। और लास्ट बातें हैं कि आप जो भी आपका सब्जेक्ट हो उसके बारे में छोटी जानकारियाँ बिल्कुल तैयार रख लीजिए। जैसे मान लीजिए आपने पीजी किया है लेकिन आपके अपने सब्जेक्ट में यूजी में क्या था या आप भूल गए हैं तो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। तो जिस भी सब्जेक्ट में आप जा रहे हैं उसकी छोटी छोटी जानकारियाँ, उसकी प्रारंभिक परिभाषाएँ, जो आपका सब्जेक्ट है उसकी परिभाषा क्या है, किसी के अनुसार क्या परिभाषा है, उसमें कुछ जो प्रमुख विद्वान हैं उनके बारे में जो बेसिक डिटेल्स हैं उनको आप तैयार करके जाइए, क्योंकि बहुत एडवांस डिटेल किसी के दिमाग में नहीं होती, लेकिन जो बेसिक डिटेल होती है वही आपसे पूछ लेते हैं और आप कहते हैं कि आपने इन्हें प्रारंभिक क्लासों में पढ़ा था, बाद में आप भूल गए, तो इस तरह का एक अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ता है। तो आप जो भी बेसिक डिटेल है, आपको एडवांस डिटेल भले ही ना पता हो, लेकिन अपने सब्जेक्ट की बेसिक डिटेल को रट के तैयार करके ही आप इंटरव्यू को फेस करिए। तो अभी तक जो मैंने इंटरव्यू दिए हैं, जो मैंने काम किया है, कई लोगों से मैंने बातचीत की है, तो इसके बारे में मुझे जो अनुभव मिला है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि अगर आप इन अनुभवों को, इन चीज़ों को अपने जीवन में अप्लाई करेंगे तो आपको पीएचडी इंटरव्यू में सहायता मिलेगी और आपके सिलेक्शन के चांस मैक्सिमम होंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.